हेलो माई डियर फ्रेंड्स बिपी एससी जो भी एस्प्रेंट सो आप लोग वेलकम टू आवर चैनल आई एम प्रेम कुमार देखिए यहाँ पे हमलों इडूटेरिया का बिहार करेंट परसा गया है और यहाँ पे हमलों दोनों मिडियम हिंदी और इंगलिस मिडियम में करने के लिए यहाँ पे प्रियास किया है देख सकते हैं जुलाइस लेकर अक्टूबर दोजा चोबिश तक अप्टेटेड है और यह बिपी एससी यह पब्लिक बिहार वाला है पुलिस वाला और बिएससी बिहार टीचर एक्जाम सभी क्लिए इंपोर्टेंट है दोस्तों चलि प्रिक्टिस सेट भी इसमें दिया हुआ है तो यह अच्छा मतलब की कवरेज किया है बिहार का अब देख सकते हैं बिहार में पहले तो साथ-ाट कोशन आ जाता था अभी लगबग पांच बियार का करेंटे पर के प्रोक्स देखनों को मिलता है तो यह आपको बीपेसी में भी काम आएगा 17 बिपेसी में देखे दोस्तो हम लोग ने अल्रेड एक दो और इनिस्टेटी बे स्टार्ट किया था हैंड इटे नोर्स का जैसे मॉडरनिस्टी मेडिवलिस्टी एंसेंटिस्टी और बिहार यह बिहार प्रिस्पेक्टिव से था तो बिहार स्पेसल का हम लोग करा रहते हैं प्लोचार्ट के मादम से अगर नहीं देखो तो देख सकते हैं बडियो का आपको आई बटन मिल जाएगा या चैनल पर जाएगा प्लेलिस्ट सबका बना हुआ है ठीक है दोस्तों हम लोग घटना चक्र का भी आल्रेड़ी यहां पर करा रहते हैं जो नेशनल वाला करेंट अफियर है आप तो यह बिहार हम लोग देखी रहा है आज यह बिहार वाला इडुटेरिया का आप लोग नेशनल वाला को देखना चैनल आई द्रिश्टी आक वाली जो घटना चक्र के आती है देखिए सतरवी बीपीसी यूपीपीसेस और यह आता है नेशनल वाला जो अभी तो यह अगस्त तक आया था यह अक्टूबर तक अगर आता है तो आप लोग बताई है कमेंट में कि हम लोग उसको भी स्टार्ट करें क्या है इंदी इंगलिस दूनों में ठीक है देखिए जोस्तों यह जो आपको क्या-क्या टॉपिक्स है इसमें देख सकते हैं पॉला में फटा-फट हंडेड मतलब कि सौट न्यूज दिया गया हम लोग इसी को डिसकस करेंगे यह थोड़ा सा बोरिंग लगेगा क्योंकि इसमें क्योर फैक्ट दिया हुआ है लेकिन एक बार देख लिए गया तो आपको आइडिया जोएगा कि जो 2022 ते इसमें हुआ था वो इंपोर्टेंट है तो हम लोग सब देखेंगे यहां पर देख सकता है कुछ लेटेस डाटा है कि बियार कराइंकोंगरा क्या ठीक है और लोग सब आई लेक्शन हुआ था तो वो सब में देख सकते हैं कुछ बिल्स है कुछ एक्ट है कोई इस ही यह सब हम लोग देखेंगे कौन कौन सावार किसको मिला बजट सर्वे टीक और इसमें कुछ एसपर्ट से रिलेटेड चीजे हैं फोरेस्ट वाला रिपोर्ट हम लोग पुरा चासा देखेंगे यह सेंसर्स का भी देखेंगे ठीक है फिर इसमें यह लोग MCQ प्रेक्टिस सेट वाइस करेंगे ठीक है दोस्तों चलिए फ्रेंड से स्टार्ट करते हैं यहां पे बिहार एट नेशनल लेवल पे पहला ओपिस किया है कि इंडिया का टॉलेश टावर कौन है जो कि मात्मा गांधी बापु जी को डेडिकेट किया गया है मात्मा गांधी इंग्लिस वाले यहां पे देखेंगे इंग्लिस वाले यहां देखेंगे तो आपका काम हो जाएगा और मिलने चीज है कि मैं बताते जाओंगा बाइलिंग्वर डिसक्शन होगा विच स्टेट गवर्मेंट एनाउंस टू ओपेन बैंक और पोस्ट ऑफिस ब्रांज इन ओ इट्स ग्राम पंचायत बिल्डिंग तो अपने स्वावी ग्राम पंचायत के भौन में यहां पे बैंक और डांगर का साखा खोल दिया है कौन की यह तो यह बिहार सरकार कर दिया है यह नेशनल लेवल का निवज ए ठीक है और उसमें बिहार का यह सब जुगदान है कौन स साघा दिलाने में देश का पहला जिला कौन बना है तो सारन बिहार बना है दोस्टो कौं सा सारन बिहार तोप मैप में यह सारन वाला डिश्टिक है ठीक है यहां पर नेक्स्ट है विन्वीज डिस्टिक उप इंडिया का किस जीला में एस यह का सबसे बड़ा लार्जेस इतनॉल का अस्थापित किया रहा है तो यह जमुई डिस्टिक में किया रहा है दोस्तों और देखिए यहां पर हम और वी चीजे रिलेट करेंगे जैसे क्लाइमेट को लेकर शायगे । ईक्यांकी जूह engagेए जिए डिया में सब्सक्रेंगे सक्सेसपुली यहां पर टेस्ट कर लिया है, कउआपु देखेंगे, pioneer क defensive अप के तो हेल्थ में यहां पर देख सकते हैं नेक्स्ट कोशन फर्स्ट विमें इन द वर्ल्ड तो कॉंकर एवरेस्ट बेस्ट केंप इन 64 आवर ते कि 64 घंटा मालेजे कि 24 तेन बहुत तर आपके तीन दिन भी नहीं लगा है और पहली विमेन है वर्ल्ड में पहली जो कि इंपोर्टेंट है दोस्तों ध्यां रखिएगा सबीता मों तो छपरा तीके जोस्तों आगे हम लोग देखते हैं यह एक डिस्कॉसन पेपर आया था ठीक है वो नितिया को द्वारे निकाला गया था यह इसमें पूछा गया कि कि कितना पीफुल और बिहार को यहां पे मल् मतलब की एचीवेंट माना जाएगा नेक्स्ट यह बताएगा एक चीज इंडिया में मुल्टी डैमेंशन पौर्टी इंडेक्स यह क्या आपको नितिया निकालती है तो वर्ल्ड में ग्लोबल मुल्टी डैमेंशन पौर्टी इंडेक्स को निकालती है यह बताए आप तो आपको इसके बनने है ना सोलावे जो आपको बीतायोग बनना है जो बीतायोग बनने है उसका देखों और गिंद्परनगडिया है कि यह जो भी मैं यहाँ पे इंट दूंगा आ आपको मिकसिम चीजे रिकॉल करने के लिए ठीक है आप एक पर कहीं पड़े हो नहीं पर त अभी भी गरिवी रखा या गरिवी में जी रहा है ठीक है और हम लोग उने तीन पॉइंट साथ साथ क्लोर गरिवों को बाहर निकाल भी लिया है यह भी ध्यान रखिएगा 33.76 तो यह ध्यान रखना है ठीक है यह मेंस में भी आप लोग डाटा यूटिलाइज कर सकते हैं जह एक डेरिये मतलब होता है जो दूद्थ वागरा ढूरा कां कर रहे है ठीक है उनको यहाँ पर ऑने मैंस्ट रोक़ेशन है जो कि फॉस्ट डिश्टल करेंसी इंडिया में जारी किया है ठीक है फॉस्ट डिश्टल करेंसी यह पटना मुनिसिपल कोर्प्रेशन के द्वारा जारी किया गया है दोस्तों कौनसा पहला डिश्टल करेंसी नेक्स्ट देखिए यहां पे पाउंड एस्टेन इस्टोन जाएगा तो यह पटना में खुला है दोस्तों बिहार के रहता नहीं देख सकते हैं फॉर्स्ट इस्टेट इन्द कंट्री विच मुनिटर्स एंबियंट एर क्वालिटी एड़ ब्लॉग लेवल देखिए अब देखें यहां पे एर क्वालिटी को मुनिटर किया रहा है और तो इसको एक बार थोड़ा सा क्लियर करके बताइए थोड़ा आप लोग कभी रीपीजन होजाए कि दोस्तों बिहार करेंट पर को बिहार से इंटर रिलेट करने का प्रयास करेंगे बीच-बीच में क्वेशन में बूचेंगे आपको एक बार कहीं पढ़े होना था आपको बहुत सारा चीज रिविजन भी हो जाएगा ठीक है और इंडिया के नेशनल में भी अगर कुछ करे या ओनलाइन पिंदान आप घर से भी करा सकते हैं तो यह बिहार गुवर्मेंट का टूरिजम डिपार्टमेंट है उसके दोरा किया गया अच्छा इनिसेटिव है ओनलाइन भी आप चीज़ को करवा सकते हैं बीना गय हुए यह आप गया होगरा में देखते हैं बहुत परपूर आपको देख सकते हैं पतना बैसाली या मुझा परपूर तो नौर्थ इंटिया का थोड़ा साच्छा सीटी है इसलिए मैंने दिखा भी दिया है अगर कोई वहां से हो तो बते हैं कोमेंट में फॉस्टे स्टेट इंडिया टू प्रिपेर ए रोड मैप और को लेकर यह चीव अच्छा है लेंथ अप्ड़ कॉंटी लॉंगेस्ट रॉबर डेम देखिए देस का मतलब भारत का सबसे लंबा रॉबर डेम बनाएगा बहुत इंटेस्टिंग इसका वीडियो कर देखेगा गूगल पर सर्च कर लिजेगा कौन सा रॉबर डेम और यहा अच्छा मतलब कि यह रॉबर डेम है ठीक है यह एकॉर्डिंग टू बॉलूम आफ वाटर यह अपना से मतलब कि यू जो ठाइट होकर आए सब चेंज होकर अभी करता है ठीक है तो यह आप समझ सकते हैं इंडिया का लोंगेस्ट रॉबर डेम है कि इतना 411 मीटर का ठीक ह है आगे चलिए यहाँ पर देखते हैं क्या चीज है इंडिया का फर्स्ट कैंसर होस्पीटल बच्छों लोग के लिए खुला गया कहां पर तो पत्ना में यह खुला गया राजानी में फर्स्ट स्टेट इन इंडिया टू एपॉइंट वीमेन ओपीसर ठीक है यहाँ पर ज करने के लिए और पोस्ट पे यह कर दिया है इंडिया का फॉर्ष टीशू कल्चर यह लैब बन रहा है यह टीशू कल्चर लाब है यह टी अंबी कॉलेज भागलपुर में बनना है दूस्तों टीनबी कॉलेज भागलपुर देखिए यहाँ पे निक्स्ट है फाउन्डेश सूच कर क्या रहा है एक चीज आपको यह आ रहा रहा है कि यहां पे मतलब कि कोई उनिवर्सिटी था पऊले इंसेंट इंडिया में दिखेर जो है यहां पर आपको दिख रहां यह भागलपूर है ठीक है अब को बताना है कि किसके द्वरा स्थापित किया गया था ठीक है उस्तर से कुदंत पूरी इन्वरसीटीटी भी था क्या Gopala 1 के द्वरा बनावा गया था क्या बताईगा 69 में आया हुआ था question 3-4 state में दे दिया था कि भागलपूरी इन्वरसीटी वाज situated in यह आपको बाकाट डिस्टिक तो गलत था ठीक, दूसरा में दे दिया था कि वो जो है बनाये गया है आपको गोपाला के द्वारा तो भी गलत था ठीक है, तीसरा में दिया गया था कि बजरियान होगरा वहाँ पढ़ा जाता था, सेक्शन बुदियम का तो उसरा ही था, कुछ और एस्ट्रोजी होगरा लॉजिक फिलोसपी पढ़ा जाता था, तो उसरा ही था तो यह इस तरह से आप रिलेट करियेगा इससाने की करेंट अपर के ओल पढ़े जा रहा है, उसको यह ओन लाइनर स्पीडी से काम नहीं चलेगा, फिर भी थोड़ा ठीक रहाता है, लेकिन आप थोड़ा डिटियर में कवर करिए, कोभी कोशन आ गया, तो उसको बनाने के लिए आप एवल रहे हैं, और स्टॉट के लिए यह कोई और पॉल कर सकते हैं, चली आके देखने से पहले एक चीजा बताएगा, नितीस नाम से कोई एक डिभाइस लॉंच किया गया क्या, यह नई TISS है, यह आपके दिमाग में एक फ्रेमवर्क मनतर चला जाए, इसलिए मैं पूछते चला जाओंगा, देखिए, यहाँ पर बोल लाए कि लार्जेस धंसलाज गया में खुल बताएगे इन्वर्सिटी बनाया गया, कहाँ बनाया है, राजगेर बनाया है कि बताएगे जल्दी से कमेंट करेंट करें आप यहाँ पर नितियाग को स्टीजी इंडेक्स निकलता है, यह इंपौर्टेंट है, सस्टेनवल डेवलफमेंट गोल डेक्स, गोल जो 2030 हम लोग का है इंडिया लग्ष रख च्रीक है दोस्तों इसमें जो है न यह नितिया को द्वारा इंडिया में निकला जाता है इसमें हम लोग का जो है पुजीशन कितना है देखें लास्ट पुजीशन एकदम अंतिम पुजीशन है यह स्कोर कितना है 57 मतलब कि 50% तो है 100 में आप लेकिन हम लोग का ये पूजिशन लास्ट है आप देगा 28 से स्टेट में हम लोग लास्ट होंगे और सबसेट टॉप में यह केरला आए क्या यह बताई आप लोग तो दिमाग पर जो नहीं पड़ेगा तो इंडिया से भी रिलेट करिए और कमेंट भी करिए आप लोग थाकि यह बताई है चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या यह कोशन का बीमन होकी चैंपेन से ट्रोफी हुआ है क्यों सा बीमन का युश्ट लेवल का है यह वर्ल लेवल करने यह सिया का है होकी है और इसमें बिहार एक ग्यारे सबुस्ट में यहां पर बिहार में यहां पर नेक्स्ट है कितने कंट्री ने पर्टिस्पेट किया था एसियन वीमन होकी जो अभी चंपियंसिप में देखे थे बिहार में हुआ था तो कितने यह भाग लिए थे छो देश इंडिया था ही चाइना भी था उसके भागल में यह जापान साउथ कुरिया और मलेसिय और थाइलेंड तो यह चौक देश है इतने याद है कि कम से कम यह छे देश आपको पाटिस्पेट किया है किसमें होकी में अब यहां पर दिखिए बिहार से एक प्लेयर थे जो कि सिल्वर मेडल जीते हैं हाई जम्प में पेरिस पैरा ओलंपिक जो हो रहा था यह पेरिस प मेडल हाई जम्प में जीते हैं टारिट ऑफ मर्जिंग नौर्थ एंड साओथ खियार ग्रामिन बैंक tyres तो ग्राम इन बैंक त मार्झ करके क्या कथ आगीए कि कब तक है मार्ट 2.5 तक दोनों को मर्झ कर देना नौरथ साओथ का ग्रामिन बैंक ठीक है अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे next है दिखे एक scheme है कौन सा CM बालिका cancer परतिरक्षन scheme तो यह जो है cancer से लोगने के लिए लड़ने के लिए यह के scheme चलाया गया है और देख सकते हैं बालिका लोग के लिए है तो कितना से कितना एज के यह पे vaccination दिया जागा उब फिरी में 9 से 14 साल के बचों को दिया जाएगा ठीक है next है how much compensation will be given by government to a person killed in a wild animal attack हमाली यह जिसे हाथी अटेक कर दिया ठीक है यह हमाली यह share अटेक कर दिया आपका death हो गया तो उसमें कितना आपको compensation government देगी मुआप जा एक तरह से तो इसमें जो है न सरकार जो है आपको 10 लाक रुपे देगी 10 लाक यह धियान केगा और कौन सा police station है जो कि first किया F.I.R को register करने में बिहार में under the new criminal law तो गया government railway police station सबसे आगे है F.I.R दर्ज करने में वो भी नाया जो law बना है criminal law उसके अंत्रगत ठीक है दोस्तों next देखिए यह 10 लाक रे प्रोड़क्शन होगा किसका इलेक्टिसिटी का यह बते है solar वाला यह है क्या solar वाला हम लोग budget में भी discuss किये थे ठीक है 2400 मेगावाट का दोस्तों कितना 2400 मेगावाट फ्रेंड्स आगे चलते हैं हम लोग यह देखिए by when has the target been set up to complete the land survey work of बिहार तो बिहार का जो भी land survey है यह भूमी परिरक्शन जो हो रहा था उसको कब तो complete करना है December 2025 आने वाला next साल के अंतिम मन्त तक इसको complete करना है December 2025 तक अब देखिए यहाँ पर बिहार का पहला इस्टोमा किल्निक खोला गया है कौनसा इस्टोमा किल्निक अब क्या है इसकना ज्यादा डिटेल नहीं जानी है IJMS पत्ना में खोला गया इंद्रागांधी इसीड़ो मेडिकल साइंस इमस पत्ना नहीं है IJMS पत्ना पत्ना हाई कोट है इस इंप्रूब ने पाइन आप 10 लाक ओन विच इनवर्सिटी वो कोट का ओडर को नहीं माने तो उन पे 10 लाका पाइन इंपोज कर दिया गया अच्छा है पत्ना ही कोट के दोर लगाए गया है बीर कोट कर सिंग अगर इनवर्सिटी में है करा सिंगर इमकोर गजाता यह रिलेट करके क्को कुछा जा सकता है आधाल यह थियार रिख सकते हैं बीर कोट सिंग के बारे में हम लों सब बताए था कि यहां पर आराम उनका नाम परे अनॉन ऑलेडिउट Top में है ठीक है तो यह इंपोर्टेंट हो जाता है कि आपको कुमर सिंग के बारे में तोड़ा सा आइडिया रहा है अब देखिए कुमर सिंग का जो है न यहां पे जनम होगारा यह सब देख लिजेगा कि सदर सब्रासी में लगवाग औसे साल के आसपस जीए थे जगदिश्पूर के राजा थे ठीक है और 26 अप्रिल अठर्स वन ठाउन को बोले देता है कि इनका डेत हुआ था कुछ बुक में और भी देता है इनके भाई थे एक उमर सिंग ठीक है वो लोग गुरु लावर पे रोगरा चला रहे थे आप लोग बताना है इतना ही मैं रखता हूँ आगे चलते हैं हम लोग अपना दोस्तों मैप में आप लोकेट करिए कि आरा वाला रिजन कौन सा है यह बोजपुर वाला है कि कौन सा है बताइए और बैटल अपक्सर तो यहां पे हुआ था आपको आइडिया हो गाई ठीक है और यहां पे जमुई में मिला था यह गोल्ड रिजर्व यह हम लोग ने दे लेल्मिक दिए यह पैरा उल्मिक नी ओलम्पिक का बात हो रहा है तो यह पिसमें परिश-ओलम्पिक में यहां पर देख सकते हैं ठीक है और नेक्स्ट है मत पर्देश के बाद कौन सा सिटेट है जो कि पहला आपको एस्टेट हो गया है तो अपन मेडिकल एजुकेशन हिन हिंदी, मतलब की दिंखिए आप मेडिकल के पढ़ा ही लोग दिखते हैं लोग दिखते हैं कि इंगलीज में होता है दोक्टर का लाइटिंग दिखते हैं किस तर से लिखता है पता ही ने चलता है कि क्या लिखा है ठीक है हम लोग का ह judgments िखspray ने यंग आपको लीडर घोषित किया है किसको किया है तो सिवान के एक सरद बिवेक कुमार है सरद बिवेक कुमार तो यह थोड़ा इंपोर्टेंट हो जाते हैं यंग गुलोबल लीडर बन गया है और डबलुएफ का रिपोर्ट भी है देखें डबलुएफ का बहुत साथ इक सरद लेबरोट्री ठीक है तो यह एक तरह से मतलब कि सब्सक्राइब को परीक साला कहले गया को यह 결़ा यहाद रखेगं सो यहां पर यह हिंदी वाले में नहीं दिया एक साथ चलिए यहां पर यह करेंट चेर्मेन और बीपीए सी तो यह पहले तो अतुल पर साथ कितना नीज में रते थे अभी आ गया है मनु भाई जी कौन प्रमार रभी मनु भाई मुन्ना भाई नहीं मनु भाई तो इस तरह से य थे पाथना में तोड़ा साथ देखिए यह पॉैंणा यहां पर दूसतो Bizimे पटना ठीक है और पूल्णिया कहा पर आप देखिए जल्दीवय रता ha तो एक छोड़ से दूसरा चोड़ तक लबग का निर्मान किया जा रहा है यह आईडिया रहेगा ना तो माले जे कोई आपको इसले दिखा जा रहा है तो याद हो जागा कितना रटियेगा बैठके तो दिमाग में स्रेट हो जाएगा अच्छा इस साइट का कोई यह आपको अगर आपको कोई option में दे देगा कि नहीं यह मधुमानी था तो आप कट कर लेजिए ना मधुमानी उपर है यह तो आप जो ग्रुपी में मैं पोगरा पड़ते ही है हम लोग तो कराएंगे इसको जब आएगा तो देखे यहां पे 166 फीट का यहां पे परतिमा इस्टेश आप बनाया जाला है तो हाजिपूर में किनका सरस्वई सरुवर दिखें तो 101 चीज़ बताएंगा यह मैप में आप देखेगा तो हाजिपूर पटना कर जश्ट यहां पे है यह बाइस्ताली वाला रिजन में पढ़ता है कि यह बताएंगा और यहां पे वज्जी संग था रहा था आठ उसमें के था यह बताने आप यहां पे और यह बाइस कर दिया साथ में आपको कनेismo के साथ को Kell करते करते हूं नेकिस्ट है चीप मिनिश्टर नितिशकुमार यहां पे फॉरेंट टूर पे गए थे तो कहां पे गए थे बीटेन में घुमने गए थे बीटेन में नितिश कुमार जी गए थे अपने नाम पर एक डिवाइस विलाउंच की आपको आगे मिलेगा बताइए का अगर आपको रिकॉल हो रहा हो पहले से पड़े हो तो इन वीच रेल जमालपूर ख़दिराबाद कुछ करकर कर के था जी सब कहां पर जमालपूर बताइए आप लोग देखें विस्टा है यह आपको मुंगेर में क्या मुंगे एवाप को था नहीं, चलिए यहां पर आप देख सकते हैं मन्रेगा का एali M ada4 Dan, लो को 225 बिना मिमには तो हो सकता है आपको अभी यह भी पूछ ले तो इसलिए यह भी इंपोर्टेंट है यहाद के देखिए यह मैंने जमालपूर का आपको लोकेशन यहाँ पर सर्च कर दिया है देख सकते हैं मुंगे डिस्टिंग में सो कर रहा है ठीक है तो आसा आप लोग भी इस तरह से एक् दमी मतलब समझ सकते हैं आपको यह इंडस्ट्री होगारा लगाने के लिए दिया जाएगा कितना फाइनेस्यल असिस्टेंज मतलब साहता दिया जाएगा पूर फैमली अगर आप है तो और सेल्फ इंप्लाइमेंट के लिए तो दो लाक रुपए दिया जा रहा है और एक ह प्रोदेश दर्शन 2.0 यह आपको एक तरह से टूरीजम को बढ़ाव देने के लिए कितना प्लेस बिहार में इंक्लूड किये गा है इसके अंतरगत तो चार मतलब की प्लेस हैं कौनसा गया नलंदा बिक्रमसिला और सीतामडी यह बिक्रमसिला वहीं है जो अभी हम प्लस ओपन डिफिकेशन फ्री मतलब करके कुछ और सीतामडी में था तो सीतामडी में नहीं था अगर नहीं सुने वह लेक्शर तो जाकर सुन सकते हैं नोट्स का हम लोग ने बहुत अच्छा से डिस्क्रसन कराया दोस्तों ठीक है आप एक बार सुनिए का ना तो सब कवर प्लस ओपन डिफिकेशन फ्री मतलब जहां पे सवाचला अगरा जो लोग है घुलया में नहीं कर रहे हैं यह मुडल ब्लॉक बन गया अब प्लस भी है तो इसमें सेनिटेशन वगरा भी आ जाता है कुछ नाली अगरा भी साप सुतर है यह सब है तो ये इस्माइलपुर भागलपुर वाला लिजन है तेक है Ismailपुर भागलपूर में यहोडियो प्लस मोडल ब्लॉक बन गया है तीक है और डिस्टिक बिहार का कौन है फ़र्जट वाइल लेफ होस्पिटल को दिया तेक है यह जानुवरों लोग के लिए होस्पिटल खोला गया है तो यह मुझापरपूर के कहां सेरपूर में तो यह मुझापरपूर के मैंने लोकेशन दिखाया था नो यहाँ पर बार पर देखेगा न तो आपको ऐसे भी ज्योगरोपी वाला सारा चीज यात हो जाएगा तो इंतिचक करके बिलेज है क्या बताइएगा वहाँ पर क्या बिग्रम सिला उनिवर्सिटी का रिमेंज मिलता गाउं यह अपर बताएगा हम लोग इंसेंटेश्ट में डिसकस किया है बिहार का लार्जेस्ट ब्लाड बैंक कहां बन रहा है तो यह मुझापरपूर में ही बन टेस्टिंग होगा वेहिकल का औरोमटिक फितनेस है की नहीं या उसका सर्विसिंग का जुरत है तो बेटा पत्ट्ना में इसका कर दिया गया है इसका उद्ँहातन ब्यार का पहला फॉरेंड केपिटल एक्सपोर सेंटर ठीक है पोश्टल एक्सपोर्ट सेंटर कहां पर खुला गया फॉरेन पोश्टल जीपी ओ पत्ना में खुला गया जाना कियेगा नेश्ट है यहां पर बियार का पहला नेशनल फूट टेकनलोजी इंटर प्रेशिप एंड मैनेजमेंट इस्टिूट कहां पर खुला गया है तो यह हाज़िपूर बैसाली में खुला गया है ठीक है दोस्तो और गरूर सबसे ज़्यादा कहां पर मिल ला है तो भागलपूर में देखने को मिल ला है और बियार का पहला साइबर थाना कहां पर खुला गया है तो साइबर था ना मतलब साइबर क्राइम जो होगा वो सबसे रोकने के लिए ठीक है और सबसे ज़्यादा यहाँ पे कौनसा मुष्ण आपर इगल्स इगल्स यह भागलपूर से एक डाइकलो फनेक करके न्यूज में राता है दोस्तों बताएगा कि उसको खा कर क्या यह बल्च सकते हैं और यह सुन नदी पर बनेगा कौन सा डिश्टिक मानना यह बताइए निश्णाग डिन ट्रिबुनल एक 2010 में आया था क्या यह भी आप लोग जानते होंगे तो बताइएगा 2010 में न्जेटी के एक्ट से आया था प्रिस्पर आप नेचुरल टेस्टिस पर काम करता यह सब UPC की थोड़ा सा टाइप का हो गया किस डिश्टिक में बिहार का पौला ऑक्सीजन पार खुला जा रहा है तो गुपाल गज के थावे में तो देखिए यह गुपाल गज के थोड़ा सा आप लोकेशन देख सकते हैं कहां पे हैं देखिए आप खोजी यहां पे गु सबसे नॉर्थ नॉर्थ में क्या घार आपको दिख रहा होगा मैप में थोड़ा सा आइडियोव और सबसे इस्टार मस्ट में क्या हुआ एफ में बताना हो गाया इस डिस्टिक में है है यहाँ पहला Climate Change Learning Lab खुला गया है मतलब जो Climate Change हो रहा है ना उससे रिलेटेड हम वहां पर करेंगे उससे कुछ सीखेंगे एक कहां पर खुला गया है तो पत्ना पर दिख रहा है ठीक है नेक्स्ट है कि यह स्टेट का मतलब राज का पहला और्गेनिक फार्मिंग मोडल ट्रेनिंग सेंटर कहा खुल जागा तो यह पतना में खुल जा रहा है कहां पे लेकिन फटुआ यह जगा याद रखेगा यह सब कंफूज मत हुए गा जैसे कि बाकी पूर पतना ठीक तो यह तो सब कंफीज नहीं होना यह तो यह सब ध्यांँ रखना है कि किसका पुराना नाम कोना था दो लक्षों को पूरा कर लिया गया है तो हम लोग ने लक्षा रखा था कि मुरिल नाओं को अधिकार देंगे रोजगार देंगे रिजार्व बतलब कि आपको इंप्लाइमेंट देंगे तो हम लोग ने इसको पाली है और जो इलेक्टिसिटी है हम लोग हर घर तक पहुचाने में सफ़ल है वहले कितना दिर भीज़ी ले रहा है अलग बात है लेकिन हर घर तक पहुचा दिया गया है सरकार के यह डोकुमेंट में यह य जलास है केमूर में केमूर इंपोर्टेंट है क्या यहां पर सबसे ज़्यादा ओपन फॉरेस्ट बिहार का देखने को मिलता है क्या यह बताईए और सबसे ज़्यादा देंस फॉरेस्ट कहां देखने को मिलता है क्या यह भी बताना है जो हम लोग फॉरेस्ट रिपोर्ट क उसका यहां पर देखनों को पता चला है कि दोनों को बताना है कशेंढ बिखिशन में को बताना है चिल papta छोटा सजिला डिमाग में आ रहा है तो यहां पर tehdगे तो यह चोंटा सा जिला है क्या अब दाना इससे करा देते हैं सबसे कम पॉपुलेशन कहां पर रहता है कि सबसे ज़्यादा तो आपको पटने में देखिए उग्णोग मिलेगा और सबसे ज़्यादा एरिया यहां पर ठीक है चलिए तो यह हो गया हम लोगा निक्स्ट हम लोग का अदेकिए यह मैं पूछ रहा था स्री राम जान की मेडिकल कॉलेज और अस्पताल यह देखिए यह इंमत मार दिजएगा यह सीता राम जान की कौनफीर ओकर सीता मड़ी मार दिजएगा यह खोला गया है समस्तिपूर के सराय रंजन जगापर समस्तिप पैसा जो है बियार गोवर्मेंट ने एनाउस किया है कि इसको हेरिटेस ट्रीज को यहाँ पे कॉंजर्ब कोने के लिए 10,000 रूपया बियार का रिजर्वेशन अमेंडमेंट भी लाया था जो कि लेकिश लेटी बसे मिल में 9 नौमबर 2000 तेस को आया था और यहाँ पे देख सक सर्वे कराईए फिर बाद में सर्वे तो करा लिया गया लेकिन रिजर्वेशन बिलाया तो इसको खारिश कर दिया केसल कर दिया इंद्रा सानी केस पताईए किसी से रिलेटेड है अगर मालेजिया आप OVC EBC को ज्यादा परसेंटेज में जीतना पुपलेशन है आप उतना लोग थोड़ा तीक है जोस्तों यह वहीं पला निउज है कि 50% जो कोटा लाया था पटना इकवर्मेंट को केंसल कर जा था है यह आप लोग प्लेश्ट में जाकर देख सकते हैं पूरा डिटेल में है तीक है यह यहां पर मालेजिय कि कितना कितना किसको दिया गया 50% किया यह सब डाटा है ना और इसमें क्या दिया गया था बस कि यह नौनोंबर को आया तो इस तरह का डाइरेक्ट पूछेगा ताब ना अगर दो स्टेट्मेंट बना दिया तो फिर क्या करिएगा लेवल के ट्यारी करिए तीक है यह वाला जो इंपोर्टेंट है जैसे कि आप पढ़े होंगे सुप्रीम कोट ने यहां सी और स्ट के लिए यहां पर सब कर्टेग्राइशेशन के लिए बात बोल दिया है और यह साथ जर्च का बेंच बैटा था आप बताएगा सबसे ज़्यादा जर्च का बेंच क्या केसवानत भारती केस में बैठा था क्या निसो त तुरा सा देख लेना ठीक है कौन-कौन स्टेट अगर अलड़ी दे रहा है तो भी चीज थोड़ा सा दिमाग में रखना ठीक उस्तिर से इनिफॉर्म सिविल कोड वाला था बताईगा इसको कौन लाव कर लिया है गवा में तो अलड़ी यह पुर्द गाली वाला आज आज सुप्रिम कोड ने अन कंस्टिटूशन करार दे दिया था नेक्स्ट है यहां पर इसपोर्ट चेंपियंशिप और्गिनाज किया गया पहली बार बिहार में कौनसा इसपोर्ट मतलब की इलक्टोनिक टाइप का स्पोर्ट है पाटली पुत्रा स्पोर्ट में तो यह इंपो समस्टिपूर इस वुदनाज कि नाम परेशिटी विखके और्गी कहार मतलब की चिडिया ग़र यह और अरिया में है कौनसा रानि गज और अर्या में एक चीज ये बताईएगा दोस्तों रानि गज एक मोवी बना था वह सब उल माइनस भी था है क्या धारकंट वाला ये लगा गय क्या बताईगा जो राजनि गज था आप देख सकते हैं और अर्या वला ये दिजन है ठीक है नेक्स देखिへ जीविका में खुल गया है कहां पे सहर्षा जो हम लोगे देखा था सहर्षा ये कहां पे है सहर्षा इधर होगा देखिए दोस्तों सुपॉल है मुदमनी है सीता मड़ी है इसे के आसपास देखिए यहां पे सहर्षा का गड़िया नीचे है ठीक है चलिए आगे हम लोग का क्या कोश्चन है कि बिहार का फॉस्ट प्लास्टिक बेस्ट मेनेजमेंट सेंटर ये कहां पे खुला है तो भागलपूर के सिपेट में खुला है आपका काम है सिपेट के बारे में तोड़ा चागर देख लिजेगा तो भागलपूर हैं मिक्रमसिला होस्पीटल जो है ना आपको पेपर लेस हो गए मने सारा काम ओनलाइन हो रहा है रेजिस्टर से लेकर दबाए हो गए सारा पूर्जा हो गए सब भब्या इसकी में ब्यार हेल्थ का अप्लिकेशन बिजनीर स्कीम पर इसको अल है यह मेंस के लिए इंपोर्टेंट याद कर सक कितना एमांट जो है ना कॉंपनसेशन दिया जाएगा इंक्रीज कर दिया गया पहले मिलता था उसमें अब ज्यादा बढ़ा दिया गया माइग्रेंट वरकर्स हैं अगर माली एक्सीडेंट हो जाथा है तो दू लाक मिल देगा पहले एक लाक था अब दू लाक कर देगा दो गुना कर दियागा बियार के बजट का साइज है तो हम लोग पूरे डिटियल में डिसकस किया है दूस्तों 28725 और यह तुम्हाली रिसीप था और स्वरी यह खर्च था ना और यह को तया रिवेन्यू खर्च एक होता केपिटल एक्समेंटिचर यह असी के आसपास था 79.something यह 20% के आसपास था उस तरह से यह खर्च हो गया लेकिन हम लोग का रिसीप्ट कितना था जिसमें की बोरोईंग हो गरा सब हम लोग ले कर देखे थे तो 28925 था याद कर आया था हमने 7 के जब पर नो कर दियेगा तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है आप देखेगा यहाँ पर ब्यार का जो बजट है यह लेटेस्ट वाला उसके अक्वाडिंग इस्टीमेटेट फिसकल डिपसीट कितना है तो हम लोग ने बताया था कि जो एफार बीम एक टाता है यह उसके अंतरगा 3% का अंदर में रखना आता है तो हम लोग का 3% का अंदर में था 2.98 प इडिवेन्यू वाला बता दीजें ठीक है और यह सब हो गया ना आपको तो धीके दोस्तों यह जीएस्टइपी था समझ गें GDP इंडिया का होता एक जीडी डीपी ओता यह बता ह क्या होता है हम लोग डिस्कस किये थे ओलडेटे यहां पर किस कंट्री के टीम ने को बिजिट किया है जन्वारी दौएज़ाट चोबिस में ताकि स्मार्ट प्रिप्यर्ड मीटर को इंस्टॉलेशन को अम लोग समझ सके और यहां पर एवरी हाउस को जो एलेक्टिसिटी प्रोवाइड किया जाता है तो लोग स्मार्ट मीटर लगा दिये थे यह बिजलियों वाले में तो यह द्रॉप दिमूर मुझी इसको लॉंच करी थे यह याद रखेगा अठार अक्टूबर को लॉंच किया गया है कितना को अठार अक्टूबर को चलिए नेक्स्ट हम लोग का है यहाँ पे एक सेंटर अप एक्सिलेंस बनाया जा रहा है किसके लिए बिटल लिफ बिटल लिफ के लिए सेंटर अप एक्सिलेंस बनाया जा रहा है पान का विकास इसको इंगलिस में बोलता है बिटल लिफ तो एक मगाई पान है कि अज यह देखा जाता है हाउ मेनी क्लोर से प्रूब किया गया कि इसको बिहार को सेल्फ रिलाएंट मतलब आत्म बना जाए किस फिल में तो सीड के सीड हर्प्स बनाने में ठीक है मतलब कि बीच जो होता है न उस सीड को क्रॉप का बीच को यहां पर अच्छा से टेकल किया जाए इसक प्रक्षन प्रमोशन पॉलीशी कि हम लोग डिटेल में भी देखेंगे पॉलीश होगा और हाउ मने इलेक्टिक बसे गिवेन टु बियार पर ऑप्रेशन अंडर पीए बस से वाई हो ना आया है उसके अंदर चार सो बस को बिहार में चलाने के लिए दिया गया है ठीक है आ चार कुड़ क्या चीज़ जीतना भी मतलब कि जो मेंबर लोग है लेशलेचर मेंबर लोग इस्टेमेटेड एमांट पहले तीन कुड़ मिलता है तो नुको च्यार कुड़ मिलेगा परति बिधान मंदल सदस्की अनुसंसा हेतु आप देखे यहाँ पे है डेख टोटल नंबर ओफ वेट लेंड यहाँ पे बिहार में कितना यह हो गया है अब तीन हो गया आपको बताना है कि अभी लेटिस्ट वाला कौन कौन जुड़ा है तीन हो गया अभी एक नागा और नक्ति जुड़ा है कि यह बताईए और है का पर यह नागा यह नक्ति बाट संक्चुरी है क्या बताईए तो यह थोड़ा साप लोग डिशन करिए तो अभी जा करिए होगा देखे बाल बजट न उसके अनुसार बिहार में बाल बजट यह सब आता है तो यह इन्फैंट म क्या दूसरा निस्टनल पार्क खुला एक तो पहले से बाल में की अनुस्तार पार्क चंप ने में दूसरा कम में थीए और डॉलफिन का रिसरस इंटर के अहीं प reliedना में खिला है क्या और डॉलफिन का क्यों अकटो आत यहां को निया में 42 और कॉन है क्या आप्को 333 सेमन करनाटक में बताइए का वो कौन सा जगा है एक तालिसवा नुबर सांती नहीं केतना वाला इन्वर्सिटी है जो रविंदा नटागोर का बंगाल वाला देखिए टीवी मुक्त पंचायत बनाने के लिए कितना पंचायत जो है प्राम इस ब्लॉक को बिहार है बिन तेरह.07 क्लोर अब लिए कि पहले क्या था न कि माली जी कि हम लोग पास कितना साध़े दस कोड़ कहाँ पास दस पॉइंट चार जिरो क्लोर यह 2011 के सेंसर्स के था अब अम लोग पास तेरह क्लोर जंसंख्या हो गया ठीक है इंडिया का कितना एक सो चो वालीस का असपास प अब मुझापएऊंगा में भागापड़ बढाऊ में यह आप पॉटल पे प्राइबेट नेट सीब तो तीन यहां पर होटल बनाये जाएगा ये किस कमसा फाइबेट होटल गां हाउ मेनी निउ जोन्स विल बिक्रेटेड वाई डिवाइडिग पट्ना स्वधर जोन पटने शजोन को कर अब चार जोन बनाये जाएगा ठीक है चार जोन औ और हम लोग देखा था चार जगा पर मेट्रो का काम स्टार्ट हो रहा है कौन बिहार के यह परसन है जो कि पदमा भीवुसन दिया गया पदम भीवुसन और 24 में दिया गया बहुत इंपोर्टेंट है पदम भीवुसन बिंदेश्वरी पाठक ठीक है और कितना वजट यहां पर लोकेट किया गया साथ नीचे टू इसकिम के लिए बहुत इंपोर्टेंट इसकिम है यह सब आया हुगा है मेंस में भी तो यह देख सकते हैं 5040 क्रोड उप है कितना 5040 क्रोड यह हम लोग ने इसको डिसकस कर लिया था आपको यह बजट सर्वे अलग से डिसकस किया उस टिक है गया मेर गया रभर्वरайтधम लोगों ने देखा था रिकॉल कर दिये ठीक है इस दिसको आप लोग देख लिया ठीक है का दूस्तों यहां पर हम लोग ने एक यह देखा था कुछ ideal है कोई है जिरांध है क्या सारन में बताई है और यह कहरे चेचर का हाँ ये भी बताई है तो यह गटना चक्रल तो इसको देख लिजिए यहीं पे 132 लोग को यह पदम आवाड दिया गया था मतलब कि पदम विभूसन, भूसन और पदम स्री मिलाकर और साथ लोग बिहार से थे जिसमें से बिंदेश्वर जी पाठक जो है यह फादर अब सुलब मुमेंट सुलब सोचाल है, अगर आप लोग देखते हैं तो इनी का यह दियन है, ठीक है और यह रामपूर बैसाली के रहने वाले थे, बजजी संग यह रिलेट करिए, यहाँ सुलब इंटरनेशन 1970 में बना दिये हैं, आज से देख सकते हैं, 30, 25, 55 साल पहले, और इनको पदम बीवोशन दिया गया है, अब 23 में, गांधी पिस प्राइज में मिल चुका है, 2016 में, सुक्ष भारत मिसन को लेखा, और यहाँ पर एक स्पी ठाकूर जी है, ठीक है, इनको मेडिकल फिल्ड में दिया गया है, ठीक है, इनको इतना बड़ा आवार्ड मिला है, उनके बुक का नाम और है, फेमस तो कुछ देख लेजिए, इनका सुलब समचाल का बाद 2017 में है, तो देखे, अगर इस तरह का कोशन बना दे, कि आपको कुन से, बिन्देशवर पाठक वाज आवाडेड पधम विभुशन, नहीं, पधम विशन नहीं, आपको देखे कि पधम सिरी, ठीक, इन 2023 तो गलत होगा पधम विभुशन, दूसरा में देखे कि ही, एस्टेबलिस्ट इंटरनेशनल सुलब चलिए, यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं, एक सुरेंदर किसोर जी है, यह जर्नलिजम को लेकर सुरेंदर किसोर जी, पत्रकारिता में सुरेंदर किसोर जी, इनको मिला है आवाड पधम सिरी, यह सिरी वला है, सबसे उपर पधम विभुशन होता है, पिर पधम को आपके कर आद और दो उनको पी से पदमा भूसन वाला मिला है उसके बाद यह लोग है अब देखें सीवन पस्वान और सांती देवी यह से दोनों लगा नाम है तो मितला जो पो काट है इसके लिए जो पेंटिंग है उसको और एका असु कुमार विश्वाजी है टिकुली आठ के लिए असु कुम विदिटेगा यहां पर दिखेगा यह वाला जो रिजन है यह नेपाल से यहां पर बिटच होता है यह सब थोड़ा साइडिया होना चाहिए आप लोगों ठीक है तो यह वाला रिजन में मितला पेंटिंग होता था इसका में तो आता ही है पतना कॉलंबाला प्रतना और आरा सेंसर सर्वे सब देखेंगे एक चीज़ देखेंगे दोस्तों इनका जो प्रेक्टिस सेट आता है ना उसमें ये बजट का और एकोनोमिक सर्वे का दो सेट अलग देते हैं अधरवाई सब जो है ना मिक्सर पर रहाता है पचास-पचास कोशन का इनका यहां पर आप देख सक अनकार्प्रेम करके देए आप दो बताइएगा कमेंटमें इनकर सब्सक्राइब डेम P SPEAKER 511 मिटर है क्या पहला कё़्या ऑगल दूस्तर क्रेक्ट है यह में सेक्पषण करहिक्ट है और दोनों कर्यक्टै यह कोई नहीं करेक्ट है बताएए जल्दी सेक पॉस्च लिजे औ और पहले स्वोंच लीजे तो फिर बताईएगा गया जी डैम हो लोने देखा था कितना था 411 मीटर था ना 411 मीटर तो ये आपका दूसरा स्टेट्मेंट गलत हो जाएगा पाला वाला था कि इंडिया का लार्जेस्ट अबर्ट डैम था तो बस ये इंसर निकल जाएगा ठी ये दिले लीजे भागलपूल पता ये कहां पर हो रहा था वान हेल्थ लैब ठीक है दोस्तों ये इंपोर्टेंट भी है दीक है जो इंपोर्टेंट है मैं उसे का जस्ट कोश्यां बना रहा हूं तो ये मुझा परपूर में खुल रहा है आप लोग इसको रिलेट कर पा र और आगे देखते हैं हम लोग दिखें जुस्तों ये चीज आपको ये रिकॉल कर पा रहे हैं क्या यहां पर मैं जैसे पूछ रहा हूं आपसे कौन सा सभीता महतो एक थी सभीता महतो क्या एवरेस्ट पर कुछ पता होगा रहा है हासल की थी 64 घंटा में नहीं ये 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 य जो है परसेंटेज बिहार के गरीवी रेका से बाहर हुए हैं तो अभी कितना है 33 परसेंट अभी बिहार के पूपुलेशन गरीब हैं कितना बाहर निकल गए है क्रोड ये आपको बताना है अप्सन दे रहा हूं मैं 3.7 क्रोड मतलब 7 0 3.8 0 3.75 77 ठीक और एक ले लिजे 3.5 इसमें से बताएं कौन सा इतना लोग जो है यहां पर करोड लोग गरीवी से बाहर हुए है ब्यार से जल्दी से कमेंट करिए तो फ्रेंट्स 3.77 क्रोड डी अप्सन निकल गए हैं गरीवी से बाहर और 33.76 भी गरीब है लोग वन तर्ट के असपास देख सकते निकलता कौन मैं पुछता हूँ आपसे कि SDG इंडिया इंडेक्स को निकलता है यह बताइए जैसे मल्टी डैमस पौर्टी इंडेक्स निकलता है इसको भी यही निकलता है इसमें सबसे लास्ट यह स्टीट में यह आपको बिहार करेंगा संतावन स्कूर था यह याद रखेगा ठीक है आपसे कोशन इस तरह बनाया जाएगा कि बिहार वाज सेकेंड लास्ट रैंग ठीक है इन SDG इंडिया इंडेक्स और उसका रैंग सताथर स्वरी सताथर बुल लहां हूँ मैं उसका स्कूर जगा है यह आपको 27 था क्या तो देखिए दोनों गलत हो जाएगा क्यों तो यह स प्रिक्ष्ट में एक और आपसे सवाल पूछता हूं सवाल क्या है देखें यहां पर सवाल है जो एसिया का वीमेन होकी चेंपियनसीप यह आपको वन स्टेट्मेंट वाला में कोश्चन सेट करना हूं ठीक है यह रहेगा पहला अप्शन राजगीर दुसरा पटना ठीक है तीसरा गया चौता मुझा परपूर यह आपमें पताना है कौन सा है कि राजगीर है तो हाँ इसमें छे देश भाग लिए थे यह याद रखना आप लोगो और एक सवरत कुमार थे हैं जो कि आपको किसमें पैरा ओलंपिक पेरिस पाहला ओलंपिक में सिल्वर मिडल लाए थे ठीक है और एक सिर्यासी सिंग थी जो कि केवल आपको पेरिस लॉंपिक में यह बिहार से भाग ली थी और बीट किवर सिंग इनिविश्टी पर दस लागा फाइन लगा था यह सपनों लोग दिख लिए था बियार का पहला इस्टियोमा किलनी कहां खुला है फर्स्ट इलेक्टिसिटी प्रवाइड करने के लिए यह आपको बताना कि प्रप्रेती हाई कहां पर ठीक है 24 मेगावाट का बन रहा था था तो पूर्णिया कि दर था देखे तो हम लोग यहां पर था तो यह आपको पटना वाले से पूर्णिया तक जाएगा ठीक है और एक ता ठाल करिए तक और यहोग तो यह उलिए परनके से काम नहीं चलेगा वेगर बकसर से भागलपूर पीभी था ठीक पीपी बीपी तो बककसर से भागलपूर यहां से लेकर यिहां तक था और यहां आपको बता gjता था कि वहां इंतिचक गाउं इस पर यहीं पर है क्या बताईएगा आप लो क्या चीज़ मिला था देखिए एक स्टीव भगवान का यहां पे 107 फीट का 167 फीट का उंच्छा इस्टेच्यू बन रहा था यह सरसाई सरोवर हाजीपूर में बन रहा था मैंने बताया था और यहां बिहार म कमाई एक कोशन है का आप लुक जवाब दीजिए दूस्तों टिक है मैं आपको दे रहा हूं कोशन क्या है आपको यहां पर की स्मार्ट बिलेज वाला ख्रोन है टीक है स्मार्ट बिलेज विहार का देखिए अप्षन में है बहराइच बवारचक तीसरा में है ऐ और option fourth में है, मा लीजे, कोई और गाउं, बोजपूर या कुछ भी ले लीजे, यहाँ पे कुछ टाइप का नाम, तो इसमें से बताना है कि कहाँ पे बिहार का पहला smart village बन रहा है, तो यह बावार्चक था दोस्तों, हम लोगा देखा था, बावार्ची नहीं, बावार्चक, बाका डिस्टिक में है, यह भी याद रखेगा, बाका यह वाला डिस्टिक, यह, चलिए, यहाँ पे हम लोगा, यह almost बहुत सारा कबड हो गया, तीके जुस्तों, यह हमारे बिहार में, पहला, जो है, क्या खुला था, एक, ऑक्सीजन पार खुला था, पहला था, थावे ग इल गाय को लेकर रिसर्च इंसीजूट बंढ़ा था, डुम्राव बक्सर में बताया था, ठीक है, अब देखिए, एक डिश्टल सर्वे हुआ था, यह स्टार्ट हुआ था, सिखपूरा से, और यह भी था, राम जान की मेडिकल कॉलेज, यह सराय रंजन समस्तिपूर में बनना है, सीता मड़ी में नहीं, यह याद रखना है आप लोग को, और आगे चलिएगा तो एक दो और मिल जाएगा आपको जैसे कि पॉले, ड्रोन पाइलेट फिमेल कौन बनी है, तो मीनाक्ची समस्तिपूर की है, ठीक है, इतना याद रखना है, और जीव का दिदी, यह लोग जो है, अपना मखाना का इंडस्ट्री सहरसा में लगा रही थी, ठीक है, और प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट सेंटर, आपको कहां पे CIPET, CIPET, भागलपूर में लगा जाए था, प्लास्टिक वेस्ट का मैनेजमेंट सेंटर, और बजट अगला हम लोग देख लि है, यह आपको अप्सन मैं दे रहा हूं, दो, तीन, चार, पांच, यह बताईए, और नागी नक्टी, यह कहां पे यह आप लोग को बताना है, यह मैंने बताय भी नहीं था, इतिंग, तीके जोस्तों, लेटेस्ट जो हम लोग का सर्वे आया है, यह कौन सा, कास सेंसर, उस अपरबूर, दरबंगा, भागलपूर गया, तो इसको ध्यान रगना है, ठीक है, और यहां पे पटना सदर जोन को चार भाग में डिवाइड के, बस हो गया, और यह एक मिला था, पदम भी भूसन, किसनको, बिंदेस्वरी, पाटक को, और पदम भूसन किनको मिला था, वो CP या SP ठाकूर करके तें, उनको, और साथ नीचे के लिए, कितना मैं आपसों दे रहा हूँ, 5000 कुरोड, ठीक, 500040 कुरोड, 5050 कुरोड, 5000 यहां पे एक और ले लिजे, 20 कुरोड, इस तरह का आपसों नों बताए, साथ नीचे 2 को कितना दिया गया, ठीक है, 500040 कुरोड रुप CP के साथ, जो कि यहां पे यह लोग नहीं दिया है, यह लोग मतलब अपनी मिक्सिंग दे दिया है, लेगर हम लोग जो टॉपिक पढ़ है, उसका हम लोग ने MCQ तोड़ा प्रेक्टिस कर लिया, रिकॉल कर लिया, ठीक है, उसके आगे हम लोग और चीज़ ले कर आएंगे, ठीक है, तो मिलते हैं एक्सप्रिमें, थैंक्स पर वाचिंग, अल दे बेस्ट, बबाई, और अभी तक देख रहे हैं वीडियो, तो सीरियस कंडिडियेट, वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेजएगा, प्लेश्ट को जरूर विजट करेगा, अपने ही चैनल पर, आप जरूर देख सकते हैं, थैंक्स पर वाचिंग, अलेवस्ट, बबाई,